शिव अर्चना ने स्टन्ट में किया अपना टार्गेट सेट क्या चालेंजर हिना खान इस बार भी मारेगी अपनी जीत की बादी गेम में आगे जाकर फिनाले में कौन लड़ेगा एक दूसरे से खत्रों की खिलाड़े के 13 सीजन में अब दूसरा स्टन चालेंजर हिना खान के सामने शिव और अर्चना है यहाँ पर वील वाले स्टन्ट में उन्हें एक टागेट सेट करना था जीसे ब्रेक करना था हिना खान को शिव और अर्चना दोनों ने ही इस stun को पूरी तरह से complete किya है शिव ने पूरे वक्त लगाए है 2 मिनट 50 सेकेंड में तो तो वहीं अर्चना ने इस सेम stun को 1 मिनट 55 सेकेंड में पूरा किया है अब दोनों के आगे हिनाखान है challenger अब उने इस target को तोड़ना है अगर वो इसे तोड़ देती है तो इन दोनों को फिर से नायरा और अरजीत की तरह फिनाले से बाहर कर देंगी और इस पार भी चालेंजर हिना खान काम्याब हुई है हिना खान ने इस स्टंट को 1 मिनट 25 सेकंड में कम्प्लीट करके दोनों को हरा दिया है और अब टिकेट टू फिनाले की रेस में आगे जा रहे हैं अरजीत तनेजा और अश्वरे अश्वर्मा क्योंकि ये सबसे लीस्ट खत्रों की जगह पर थे अब देखना बहुत इंट्रेस्टिंग होगा कि आगे जाकर नाखान कौन सा नया करतब दिखाती है और अश्वरे श्वर्मा और अरजीत तनेजा इन दोनों के बीच की जग में अब किसे टिकेट टू फिनाले मिलेगा अर्जी तनिजा और एशोरे शर्मा इन दोनों में से आप की से सपोर्ट कर रहे हैं हमें अपनी राइ कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें